इतिहास में एक नाम है, बंदा बहादुर सिंग, आप में से बहुत कम लोगी एलाम सुने होगे, कुरूरता किसी कही जाती है, ये आप विडियो में आगी थोड़ा सा इमेजिन करना, बंदा बहादुर सिंग का जन 1770 हुआ था, इनकी माता पितनीन का नाम लक्षमन देव र स्थापित किया था, 1789 में उनकी मुलाकात गुरू कोविन सीजी से होती है, उसके बाद वो उनके सिस बन जाते हैं, और गुरू कोविन सीजी ने उन्हें एक नाम दिया था, बंदा बहादुर सिंग, और गुरू कोविन सीजी के समर्थन और से एक सेना तयार किया, उनके जन्रल कवंडर वनवेर जिसके बाद उन्होंने मुगलों के खिला बिद्रो शेड़ दिया पंजाब राद्ध में अपनी सक्ता स्थापित की इसके बाद जमीन के मालिकों को संपत्ती का दिकार दिया और इसी के साथ जमीदारी प्रथा को हटाया उन्होंने अपने राज में गुरु गोविन सीजी और गुरु नानक सीजी के नाम का सिक्का भी चलवाया सत्रा सो पंद्रा इस्विके प्रारंब में साही फौज अब्दुल सदम खाक के नित्रित्व में बंदा भादुर सीजी को गुरुदास पूर जिले के गुरुदास लगल गाउं के किले में गई मैहिनों तक घेरा बना के रखा उन्होंने साथ दिसंबर को मुगलों के आगे आत्म समर्पन कर दिया उन्हें पकड़ कर लोहे के पिंजिने में पैक किया गया था और उनकी तुकड़ी के बाकी सीखों को भी पकड़ लिया गया था इसमें करीवन 780 सीख कैदी थे और करीवन 2000 के आसपास सीर भाले से लट सारे कैदी सीखों को दिल्ली के खिले में रखा गया था जहां उन्हें अपना धर्म छोड़कर इसलाम अपनाने के लिए दवाव डाला गया था उनकी मरा करने पर सारे सीख भाईयों को फासी की सजा सुना दी गई थी अती दीन गरीवन 100 सीखों को सारवजनी के रूप से फासी दी जाती थी और फासी देने के पहले बंदा बहादूर सीखे चारों और एक चक्र बना गया और उन्हें एक तलवार दी गई और एवं अपने बेटे अजैसी को मारने का आदेश दिया गया पर उन्होंने कुछ नहीं किया उसी समय जलाद आगे बढ़ा और अजैसीजी के सरीड के तलवार से दो तुकड़े कर दी और बंदा बहादूर सीजी के चेहरे पर फेका गया तूरता यहीं तक खतम नहीं हुई उनके बेटे का दिल निकाल कर बंदा बहादूर सीजी के थे बिना भाव प्रकट किये पर फिर भी जलाद को सुकून नहीं मिला उसने उनके बाएं पैर काट दी फिर हाथ काट दी और गरम चिम्टे से उनके मास को चीर दिया गया फिर भी उन लोगों को सुकून नहीं मिला और उनके सरीर को सेंकड़ों टुकड़े कर दिये